क्या ED से बचने के लिए Arvind Kejriwal नए नए हथकंडे अपना रहे हैं? 9 फरवरी को ED ने एक बार फिर Kejriwal को समन भेजकर बुलाया है। ऐसे में क्या ED से बचने के लिए Kejriwal ने प्लान बनाना शुरू कर दिया है? ऐसा आरोप BJP ने लगाया है। दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal और उनकी सरकार नए तरह के विवाद में फंसती नजर आ रही है। दिल्ली की सरकार ने भ्रष्टाचार की ऐसी प्रकाष्ठा लिखी कि जिसने सुना वो Kejriwal सरकार को भ्रष्टाचारी नजर से देखने लगा। कथित तौर पर कट्टर ईमानदार लोगों पर कट्टर बेईमान होने का आरोप लग रहा है, लेकिन कट्टर ईमानदार लोगों के पास जवाब नहीं है कि आखिर उन पर ऐसा आरोप लग क्यों रहा है। Arvind Kejriwal की सरकार अपना बजट पेश नहीं कर पा रही है। आखिर क्यों? जो सरकार अब दावा करती थी कि जी हम मुनाफे का बजट पेश करते हैं, आखिर उस सरकार से गड़बड़ी कहाँ हो रही है? आखिर किस घोटाले के उजागर होने के डर से Kejriwal अपना बजट पेश नहीं कर पा रहे हैं? तमाम सवाल है, लेकिन जवाब सिर्फ Kejriwal साहब के पास ही है। कैसे, बताते हैं आपको इस रिपोर्ट में। दिल्ली में वित्त वर्ष 2024 का बजट पेश नहीं हो पाया है। दिल्ली की वित्त मंत्री Atishi ने विधानसभा को बजट में देरी की सूचना देते हुए कोई निश्चित तारीख नहीं दी। हालांकि बजट सत्र को मार्च में पहले सप्ताह तक बढ़ाए जाने की वजह से माना जा रहा है कि एक साल का लेखा जोखा इस महीने के अंत में या मार्च की शुरुआत में पेश किया जाएगा। इस बीच विधानसभा में विपक्ष के नेता Ramvir Singh Bidhuri ने बजट में देरी के लिए आम आदमी पार्टी पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने इसे कथित शराब घोटाले में Arvind Kejriwal की पेशी से भी जोड़ा। बिधूड़ी ने दिल्ली विधानसभा में स्थित अपने कार्यालय में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दावा किया कि Kejriwal बजट को बहाने के रूप में इस्तेमाल करना चाहते हैं और इसलिए जानबूझकर देरी की जा रही है। BJP नेता ने कहा कि 20 दिन पहले आम आदमी पार्टी सरकार ने घोषणा की थी कि बजट सत्र 15 फरवरी से शुरू होगा। उन्होंने बजट 2024-25 का प्रस्ताव एलजी को बुधवार को भेजा और उन्होंने इसे एक ही दिन में मंजूर कर लिया। सरकार ने अपनी गलती स्वीकार कर ली है, लेकिन समय से वार्षिक बजट तैयार न कर पाने की असफलता की जिम्मेदारी लेते हुए Kejriwal को इस्तीफा दे देना चाहिए। बिधूड़ी ने कहा कि मुख्यमंत्री Kejriwal को बताना चाहिए कि क्यों बजट पेश करने में देरी हुई है। उन्होंने ED के समन और कोर्ट में Kejriwal की पेशी से जोड़ते हुए कहा कि सदन को मार्च के पहले सप्ताह तक बढ़ाया गया है। हम मानते हैं कि चूंकि Kejriwal को 17 फरवरी को कोर्ट और फिर 19 फरवरी को ED के सामने पेश होना है, वह बजट तैयारी को बहाने के तौर पर इस्तेमाल करना चाहते हैं। Arvind Kejriwal करप्शन में शामिल हैं और वो पूछताछ को बहुत लंबे समय तक टाल नहीं सकते हैं। दिल्ली विधानसभा में बजट सत्र की शुरुआत गुरुवार को उपराज्यपाल के अभिभाषण के साथ हुई। एक पखवाड़े पहले सरकार ने घोषणा की थी कि सत्र 15 फरवरी को शुरू होगा और 21 तक चलेगा। इस दौरान बजट होने वाला था। BJP नेता ने कहा है कि चूंकि Arvind Kejriwal भ्रष्टाचार में शामिल है और ED के पास सबूत है, उनकी गिरफ्तारी तय है। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।